जो आप sketchup में काम करते हो, एक अपनी इसमें साइट आती है sketchupcgtips.org, ये एक इनकी website है और हर चीज़ में हमें इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं। फिलहाल के लिए ये जितनी कैटेगरी देख रहे हो हर एक में जाओगे तो मटेरियल से लेके टेक्सचर से लेके सीन से लेके हर चीज़ हमें, लाइटिंग है और अदर मॉडल्स हैं, सब कुछ है इसमें, ठीक है ना। इसमें से हमें चीज़ें मिल जाती हैं। फिलहाल के लिए हम एक बार इंटीरियर सीन या एक्सटीरियर सीन में से, जैसे बेडरूम है, लिविंग है, डाइनिंग है, कोई भी हमने लेना है, एक बार के लिए मान लो एक बेडरूम पे आते हैं। अब ये वैसा ही है जैसा कि एक नॉर्मल अपनी साइट होती है ना, free of cost model download करने की साइट वैसी है, बस इसकी क्या है कि इसकी कुछ टर्म कंडीशन है, उनके बारे में एक बार पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। उनको समझ के यहाँ से आप बढ़िया बढ़िया model free of cost download कर सकते हो, यूज कर सकते हो। बस वो देख लेना कि टर्म कंडीशन पढ़ के कई चीज़ों को जैसे हम आगे रीसेल में लगा देते हैं सेम चीज़ को, या कुछ किसी तरह की कोई कॉपीराइट का इशू ना आए, ये हमें इस साइट पर खास ध्यान देना पड़ता है। अब एक साइट और की जो मैं बात कर रहा था, अब वो साइट है अपनी sketchup आर्काइव, ARCHIVE, ठीक है। अब ये sketchuparchive.com है, इस पे भी बस वही है, अपनी मेल से नॉर्मल लॉगिन करना होता है, तो वो मैंने यहाँ ऑलरेडी कर रखा है। इनसे एक फाइल जो मैंने ली थी वो ये वाली फाइल ली थी ये। अब इस फाइल में बेनिफिट ये हुआ, इसमें कंपोनेंट वगैरह सब रेडी थे, सब सेट थे, मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया। अगर इस पे मैं रेंडर पे लगाता हूँ, ये इसका रेंडर यहाँ मैंने निकाला हुआ है, 2 मिनट 23 सेकंड का ये रेंडर था, और इसी का आपको मैं इसको स्टॉप करके यहाँ दिखा देता हूँ। ये फाइनल रेंडर जो है इस तरह से था। ये देखो अब कितना बढ़िया रेंडर आ रखा है, मतलब पूरा फिनिश के साथ बढ़िया से फैब्रिक वैब्रिक लगे हुए, अपना रग वगैरह, और एक डे लाइट के हिसाब से प्रॉपर रेंडर आ रहा है ना, जबकि रेजोल्यूशन 1600-1200 का है। इसे डबल भी कर सकते हैं, 3200 और 2400 कर देंगे तो रेंडर ऑटोमेटिकली 3ds Max के जैसा लगेगा, ठीक है ना। ये वाली फाइल जो है मैंने इस साइट से ली थी, sketchup आर्काइव। अब इसमें जो है यहाँ पे अपना 3D set में 3D models हैं, इंटीरियर सीन है, एक्सटीरियर सीन है। इंटीरियर सीन पे करते हैं सेम, कहने का मतलब ये साइट्स तो वैसे तो बहुत सारी हैं। अब ये जो गिनी चुनी जो काम की जो जिनमें लगता है कि हमें हमारे काम आ सकती हैं और जो ठीक है, उन साइट्स का आपके लिए मैं वो जो है डिटेल शेयर कर देता हूँ। अब इसमें ये जैसे चलते हुए लिविंग रूम के कुछ सैंपल हैं। अब यहाँ लिविंग इंटीरियर सीन रखते हुए और सपोज बेडरूम पे टिक कर दिया, अब बेडरूम के सैंपल आ जाएंगे। यहाँ पे ये अपना फिल्टर भी लगा हुआ है। अब बेडरूम में से जो भी ये वाला ही मैंने बेडरूम लिया था, ये है ना, इस पे दे रखा है, free download कर सकते हैं। यही बेडरूम हमारा यहाँ पर हमने कर रखा है, ठीक है। तो रेंडर वेंडर ठीक आ रहे हैं इसमें। ये भी अपनी साइट है जो काम आएगी। दो साइट आपको बताई है, एक है अपना sketchup.cgtips.org और एक है sketchup आर्काइव।